A very good morning to all our viewers on Sports Tak. Melbourne O D I series decider final मुकाबला भारत और australia के बीच, उसके हम अपडेट्स के साथ आपके साथ जुड़ चुके हैं। और पहली खबर जो वहां से आई, एक तो Toss थोड़ा देरी से हुआ क्योंकि बारिश पहले हुई थी और Toss के बाद विराट कोहली ने Toss जीता और पहले गेंदबाजी का फैसला वहां पर किया है। भारत ने इस अहम मुकाबले के लिए हिस्ट्री वहां पर क्रिएट कर सकता है। भारत कभी भी वहां पर O D I bilateral series Australia में भारत जीता नहीं है, तो सुनहरी जो इतिहास रचने के लिए वहां पर विराट कोहली ने तीन बदलाव टीम में करे हैं। सबसे पहले तो विजय शंकर, उनको डेब्यू वहां पर करेंगे वो मेलबर्न में अपना। विजय शंकर आए हैं मोहम्मद Siraj की जगह पर। दो चेंजेस जो और करे हैं, जो एक सरप्राइजिंग चेंज है कि अंबटी रायडू, जिनको नंबर चार पर सोचा जा रहा था कि अब एक फिक्स कर लिया उन्होंने अपनी जगह और वर्ल्ड कप को लेकर भी काफ़ी श्योर, विराट कोहली ने खुद भी कहा था कि रायडू ने चार पर अपनी जगह सीमेंट कर ली है, लेकिन आज उन्हें इस मौके इस मैच में मौका नहीं मिला है। अंबटी रायडू की जगह पर Kedar Jadhav टीम में आए हैं। और तीसरा चेंज जो है, जैसे विराट कोहली ने कहा कि रिस्ट स्पिनर की जगह पर रिस्ट स्पिनर, तो Kuldeep Yadav को रेस्ट दिया गया है और उनकी जगह पर Yujvendra Chahal वहां पर आए हैं। Kedar Jadhav को खिलाने के पीछे शायद सोच ये भी हो सकती है क्योंकि विजय शंकर, उन पर आपको अभी शायद उतना ज़्यादा अश्योरिटी नहीं है, अश्योरेंस नहीं है कि दस ओवर से पूरे कर सकते हैं, तो Kedar Jadhav की वहाँ पर पार्ट टाइम गेंदबाजी भी काम आएगी। विराट कोहली ने Toss पर यही कहा कि थोड़ी सी बारिश है, ओवरकास्ट कंडीशंस भी हैं और हो सकता है कि दिन भर ये बारिश बीच बीच में खलल डाले मैच में, तो इसलिए हम चेज़ करना भी पसंद करेंगे। भारत की कोशिश पहले यहाँ पर होनी चाहिए कि australia जो ओपनर्स हैं उनको दबाव में डालें, कंडीशंस अगर वहाँ हेल्प करती हैं, स्पेशली एरन फिंच को, जिनका वहाँ पर रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। दस इनिंग्स में तीन सौ है मेलबर्न में एरन फिंच के, हालांकि अभी उनका फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो कोशिश यही होनी चाहिए भुवनेश्वर कुमार लगातार जिस तरीके से परेशान किया है उन्होंने एरन फिंच को इस सीरीज़ में, वो अप फ्रंट दोबारा प्रेशर वैसे ही बनाए और australia को शुरुआती झटके दें। तो भारत आज तक कभी ओडीआई सीरीज़ जीता नहीं है australia धरती पर, ये सुनहरा मौका है। वहाँ पर Toss जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला, तीन चेंजेस जिस तरीके से हमने भारत के बताया आपको। विजय शंकर टीम में आए हैं मोहम्मद Siraj की जगह पर ऑलराउंडिंग ऑप्शंस ऑलराउंडर, वहाँ पर अंबटी रायडू की जगह पर Kedar Jadhav आए हैं। और तीसरा चेंज Yujvendra Chahal फाइनली पहला मैच खेलेंगे इस दौरे पर, टी ट्वेंटी सीरीज़ में भी उनको मौका नहीं मिला था और अब ओडीआई सीरीज़ में फाइनल मुकाबले पे वहाँ पर उन्होंने चांस मिला है। तो ये थी अभी अपडेट वहाँ पर Toss थी और टीम की, और इसी तरीके से हम दिन भर आपके साथ जुड़े रहेंगे। सारी through out the day match में क्या अपडेट्स रही, मिड इनिंग्स में आपके साथ जुड़ेंगे और sports की तमाम खबरों के साथ इसी तरीके से आपसे जुड़ते रहेंगे। सब्सक्राइब अगर स्पोर्ट्स तक को नहीं किया तो सब्सक्राइब करें एक बारी और नोटिफिकेशन की घंटी ज़रूर बजाएं। फेसबुक पर भी हमारा पेज है और इंस्टाग्राम पर स्पोर्ट्स तक ऑफिशियल को आप फॉलो कर सकते हैं। फिलहाल के लिए ये थी अपडेट्स मेलबर्न से, जहां भारत और australia के बीच तीसरा मुकाबला फाइनल खेला जाना है।